Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. आज मैं डिस्कस करूंगा साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 एमसीक्यू। जो भी student department of atomic energy DAE का अलग अलग यूनिट में फॉर्म फिलअप किए हैं, जैसे heavy water board HWB, Bhabha atomic research centre, BARC, IGCAR, Indira Gandhi centre for atomic research, NPCIL, इसमें अगर आप लोग फॉर्म फिलअप किए हैं तो आप सभी के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऐसा नहीं है कि आप लोग जस्ट डीएई में फॉर्म फिलअप किए तो आप लोग को वीडियो देखना पड़ेगा। जो भी स्टूडेंट इसरो के लिए तैयारी कर रहे हैं, सतीश धवन स्पेस सेंटर के लिए तैयारी कर रहे हैं या URSC के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो आप सभी के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आप लोग जानते हैं आप लोगों का एग्जाम में बहुत सारा क्वेश्चन साइंस से पूछे जाता है। हाल ही में जो VSSC का एग्ज़ाम हुआ है, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में बहुत सारा साइंस का क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो सेम टू सेम लेवल का क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल जाएगा। वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप लोग वीडियो को जरूर देखना। मैं जो भी वीडियो पोस्ट करता हूँ आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाला है। तो इससे पहले भी साइंस का दो तीन वीडियो मैंने पोस्ट किया था, DFCCIL का जो क्लास मैंने प्रोवाइड कर रहा था उसमें, तो उसमें मोर देन 200 MCQ science का मैं प्रोवाइड कर दिया हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQ है। जो भी स्टूडेंट हेवी वाटर बोर्ड में एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या एग्ज़ाम देने जाओगे, वो सभी स्टूडेंट के लिए DFCCIL का सीरीज़ ज़रूर देखना पड़ेगा। तो आप लोगों के लिए एक प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम के लिए सीरीज मैंने बना दिया हूँ, प्लेलिस्ट बनाया हूँ, तो टोटल 15-16 क्लासेस मैं प्रोवाइड कर दिया हूँ। जो भी student department of atomic energy का एग्ज़ाम देने जाते हैं तो वो सभी स्टूडेंट के लिए ये प्लेलिस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो कैसे आप लोग को मेरा प्लेलिस्ट में जाना पड़ेगा, तो प्लेलिस्ट का लिंक मैं आज का वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। उसमें आप लोग को 15 वीडियो मिल जाएगा। आप लोग एक एक करके पूरा वीडियो देख लेना। उसमें आप लोग को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी देखने को मिल जाएगा और मॉडल सेट भी आप लोग को देखने को मिल जाएगा। बहुत ही एक अच्छा से मैंने एक्सप्लेनेशन किया हूँ। तो आप लोगों को कैसे सर्च करना पड़ेगा और कैसे मेरा प्लेलिस्ट में जाके देखना पड़ेगा वो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। जो भी स्टूडेंट HWB या NPCIL या IGCAR या VECC variable energy cyclotron centre BARC में अगर आप लोग प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम देना चाहते हैं, एग्ज़ाम देने जाएंगे, तो आप सभी के लिए ये प्लेलिस्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मेरा चैनल में आपको आना पड़ेगा Tech Mechanical & Electrical. इसका बाद आपको प्लेलिस्ट ऑप्शन पे जाना पड़ेगा। इसका बाद आप देख पाएंगे प्लेलिस्ट ऑप्शन में कैटेगरी वाइज वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे admit card update, job update, exam date update, तो सब कुछ आपको कैटेगरी वाइज देखने को मिल जाएगा। तो इसको आपको स्क्रॉल करके नीचे आना पड़ेगा। इसके बाद आप देख पाएंगे DAE advance test. जो भी स्टूडेंट प्रीलिमिनरी एग्जाम में पास करते हैं वो सभी स्टूडेंट को एडवांस टेस्ट में बुलाता है, जिसमें आप लोग का ट्रेड से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसका क्लासेस भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसका बाद आपको नीचे आना पड़ेगा DAE preliminary exam special class, जैसे NPCIL, NFC, BARC, HWB special आपको क्लासेस मिल जाएगा। तो ये प्लेलिस्ट को ओपन कर लेना पड़ेगा।
इसके बाद आप देख पाएंगे इसमें आपको previous year paper, model paper देखने को मिल जाएगा, जनरल नॉलेज, साइंस, मैथ का अलग अलग क्लास मैंने प्रोवाइड कर दिया हूँ। तो जो भी स्टूडेंट प्रीलिमिनरी एग्जाम के लिए तैयारी करना चाहते हैं वो सभी student each and every video को देख के जाना। अगर आप लोग सिर्फ 16 वीडियो को देख के जाना, क्योंकि मैंने आप लोग को पहले ही क्लियर कर दिया था, ये जो सीरीज मैंने चालू किया हूँ, प्लेलिस्ट चालू किया हूँ, इसमें जब भी कोई भी एग्जाम आएगा, जैसे अभी हैवी वाटर बोर्ड का एग्जाम आया है तो आज का जो वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ इसी प्लेलिस्ट में मैं डाल दूंगा। तो हैवी वाटर बोर्ड के लिए और भी 3-4 क्लास मैं प्रोवाइड करूँगा, तो इसी प्लेलिस्ट में रहेगा। तो इसका प्लेलिस्ट मैं बढ़ाते जाऊँगा, साइंस का, एमसीक्यू का अलग-अलग क्वेश्चन मैं आप लोग के साथ शेयर करते रहूँगा। इसमें क्या होगा, आप लोग का आने वाला दिन में प्रीलिमिनरी एग्जाम क्रैक करने में कोई भी स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप लोग अगर इसमें से 16 वीडियो देख के जाएंगे और जो भी नया वीडियो हैवी वाटर बोर्ड के लिए मैं पोस्ट करूंगा, बार्क के लिए मैं पोस्ट करूंगा, देख के जाएंगे तो आप लोग का आने वाला दिन में बार्क का या कोई भी, आ, प्रीलिमिनरी एग्जाम को क्रैक करने में आप लोग का प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये स्टूडेंट को मालूम नहीं था, इसलिए मैं आप लोग को वीडियो का स्टार्टिंग में बता दिया हूँ। इसका बाद आप लोग का जो मोस्ट वैल्यूएबल क्लास है मैं अभी डिस्कस करता हूँ, ठीक है। आप सभी स्टूडेंट देख सकते हैं, आप लोगों के लिए मैं प्रैक्टिस सेट बना के लाया हूँ। जो भी स्टूडेंट का हैवी वाटर बोर्ड में एग्जाम है वो सभी स्टूडेंट को डेली 2 क्लास देखने को मिलेगा। First class preliminary exam special और second class advance exam special. तो आप लोग डेली का क्लास देखते रहना, आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। जैसे आप लोग का एग्जाम में इंस्ट्रक्शन रहता है वैसे आप लोग को इंस्ट्रक्शन देखने को इधर मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं subject general science. First question, ये electric bulb is rated 200 volt hyphen 100 watt, what is it resistance. कोई भी एक इलेक्ट्रिक बल्ब है तो इलेक्ट्रिक बल्ब का वोल्टेज कितना है, 200 वोल्ट है, ठीक है। और उसका आ, बोला है 100 वाट, तो वाट किसका यूनिट होता है, पावर के यूनिट होता है। पावर कितना हुआ है, पावर 100 वाट बोल दिया है। इसका रेजिस्टेंस निकालने के लिए बोला है। तो resistance of an electric bulb is equal to क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला होता है वोल्टेज को स्क्वायर बटा पावर, ठीक है। तो वोल्टेज स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा, 200, तो स्क्वायर मतलब 200 इंटू 200 और पावर क्या है 100 हो जाएगा नीचे, तो काटने के बाद क्या हो जाएगा 400 ओहम आ जाएगा, क्योंकि रेजिस्टेंस का यूनिट होता है ओहम। तो option number C is the right answer हो जाएगा 400 ओहम। कोई भी एक इलेक्ट्रिक बल्ब है जिसको हम लोग रेटिंग किए हैं 200 वोल्ट 100 वाट, तो उसका रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा 400 ओहम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकेंड नंबर का, 1 light year is equal to एक प्रकाश वर्ष किसके बराबर होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A nine point four six into ten to the power twelve kilometre. तो आप लोगों को जानना चाहिए लाइट ईयर किसका यूनिट होता है या क्या मेजरमेंट करता है, डिस्टेंस को मेजरमेंट करता है, ठीक है। तो डिस्टेंस का मेजरमेंट करने के लिए हम लोग लाइट ईयर का इस्तेमाल करते हैं।
तो कौन सा डिस्टेंस को मेजर करते हैं, ये question nuclear fuel complex NFC में पूछा गया था। तो एक क्वेश्चन में आप लोगों को सोल्यूशन भी करा दिए थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टेलर डिस्टेंस। जो भी महाजागतिक या प्लानेट में जो भी डिस्टेंस होता है ना, उसको मेजरमेंट करने के लिए हम लोग स्टेलर डिस्टेंस का इस्तेमाल करते हैं, स्टेलर वर्ड हम लोग यूज़ करते हैं। तो लाइट ईयर का मदद से हम लोग स्टेलर डिस्टेंस को मेजरमेंट करते हैं। ठीक है, तो लाइट ईयर का वैल्यू आप लोग को जान, मिल गया है nine point four six into ten to power twelve kilometre. Okay, और इसका बाद आप लोग को जानना चाहिए डिस्टेंस मापने के लिए सबसे बड़ा यूनिट क्या होता है, पार्सेक होता है। P E R S C C, parsec is the largest unit of measuring distance. ठीक है, तो पार्सेक का वैल्यू क्या होता है, वन पार्सेक is equal to क्या होता है, वन पार्सेक is equal होता है three into ten to power sixteen metre होता है। ठीक है, वन पार्सेक is equal होता है three into ten to power sixteen metre. कभी कभी क्वेश्चन पूछे जाता है one parsec is equal to कितना लाइट ईयर होता है। ठीक है, क्योंकि आप लोग जानते हैं पार्सेक ज़्यादा होता है, पार्सेक बड़ा होता है, तो three point two six two, तो टू सिक्स टू कभी कभी दिया नहीं रहता, टू सिक्स ही दिया रहता है, तो three point two six light year होता है one parsec is equal to. ठीक है, कभी कभी क्वेश्चन आता है one astronomical unit is equal to क्या होता है, ए यू, जिसको हम लोग ए यू लिखते हैं। One astronomical unit is equal to क्या होता है, one point five into ten to the power eleven metre होता है। ठीक है, तो वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होता है, one point five into ten to the power eleven metre हो जाएगा। वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या होता है, इसको डिफाइन करते जो डिस्टेंस होता था, distance between the sun and the earth, सूर्य और पृथ्वी का बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बोलता है। ठीक है, समझ में आ गया, जिसका value one point five into ten to the power eleven metre हो जाएगा। ठीक है, दोनों क्वेश्चन समझ में आ गए। जो भी रिलेटेड क्वेश्चन है वो भी मैं आप लोग के साथ डिस्कस कर दिया हूँ। थर्ड क्वेश्चन आप देख सकते हैं, वेट कीजिए मैं पूरा चीज़ को इरेज कर लेता हूँ। Third question, which one of the following is most suitable for the core of electromagnet. आप लोग जानते हैं टू टाइप का मैग्नेट होता है, एक होता है परमानेंट मैग्नेट और एक होता है टेम्पोररी मैग्नेट या इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो जो टेम्पोररी मैग्नेट होता है, जिसको हम लोग जब ज़रूरत पड़ता है तब उसको हम लोग मैग्नेट में बना सकते हैं, उसको टेम्पोररी मैग्नेट बोलते हैं। और परमानेंट मैग्नेट ऑलवेज परमानेंट रहता है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक या इलेक्ट्रोमैग्नेट आता है टेम्पोररी मैग्नेट का अंदर। एक क्या होता है, कोई भी एक सोचो एक मैग्नेटिक मटेरियल होता है या कोई भी मटेरियल होता है, उसको हम लोग कोर का हिसाब से यूज़ करते हैं। इसका ऊपर हम लोग एक वायर लगा देते हैं। वायर लगाने के बाद क्या करते हैं, इसको हम लोग जब भी इसका अंदर से करंट पास करते हैं तब ये जो मटेरियल रहता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक या इलेक्ट्रोमैग्नेट करने के लिए जो मटेरियल हम लोग यूज़ किए, जिसका ऊपर हम लोग तार ऐसे बाइंडिंग किए हैं, तो वो मटेरियल तब इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाता है। तो ऐसे सोचो कोई भी एक लोहे का रॉड है, सॉफ्ट आयरन का रॉड है, इसके ऊपर अगर हम लोग तार को ऐसे लगा दिए हैं, ठीक है। इसका बाद अगर हम लोग जब भी इधर से आ, करंट पास करेंगे तो करंट पास करने के बाद क्या हो जाएगा, ये जो लोहे का रॉड है, लोहे का रॉड इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा, मतलब अस्थायी चुंबक बन जाएगा, ठीक है। तो एक्चुअली आप लोग को जानना चाहिए, an electromagnet is used whenever controllable magnets are used. जब जहाँ पे कोई भी मैग्नेट को कंट्रोल करने का ज़रूरत पड़ेगा तब हम लोग को इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग उसको कंट्रोल कर सकते हैं, उसका हम लोग जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है कभी बंद कर सकते हैं, उसको हम लोग चालू भी कर सकते हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया कैसे होता है। ऐसे अंदर एक मेटल रखते हैं तो उसको बोलते हैं कोर, ठीक है, कोर ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो इधर क्वेश्चन में यही पूछा है, आप देख सकते हैं, which of the following is the most suitable for the core of electromagnet. निम्नलिखित में से कौन सा विद्युतीय चुंबक के कोर का हिसाब से सर्वाधिक उपयुक्त होता है? तो सॉफ्ट आयरन का हम लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट करने के लिए, ठीक है। तो option number D is the right answer हो जाएगा, सॉफ्ट आयरन। सॉफ्ट आयरन हम लोग यूज़ करते हैं जब हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाते हैं तब उसको कोर का हिसाब से हम लोग यूज़ करते हैं। Soft iron is the right answer हो जाएगा। Next question four number, electromotive force represent. Electromotive बल का प्रतिनिधित्व करता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Electromotive force is equal to क्या होता है? Energy per unit charge, charge is the right answer हो जाएगा। Option number D is the right answer हो जाएगा। एक्चुअली आप लोग को जानना चाहिए electromotive force is the potential difference of the cell. कोई भी एक सेल होता है उसका पोटेंशियल जो डिफरेंस होता है या वोल्टेज होता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, जिसका फॉर्मूला होता है V is equal to Q W. Q मतलब क्या होता है? क्यू मतलब होता है चार्ज और डब्ल्यू मतलब होता है वर्क डन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D is the right answer हो जाएगा। Electromotive force represent energy per unit charge, इसका यूनिट क्या होता है? वोल्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, due to which hormones plant bends toward sunlight. पौधे किस हार्मोन के कारण सूर्य की फोकस की ओर झुकता है? तो कोई भी एक प्लांट है तो कौन सा एक हार्मोन का वजह से सूर्य का जो लाइट है सनलाइट का तरफ वो झुक जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सिन, ठीक है। तो ऑक्सिन हार्मोन का वजह से ये होता है। कभी कभी क्वेश्चन आता है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का वजह से क्या होता है, जो भी मेल होता है आदमी का जो गोफ दाढ़ी वगैरह जो निकलता है, मूछे दाढ़ी जो निकलता है, और जो भी जैसे उम्र बढ़ते रहता है, उम्र बढ़ने के बाद क्या होता है उसका शारीरिक जो उसका जो बॉडी में जो चेंजेस आता है जब भी एज बढ़ने का बाद, तो वो किसका कारण होता है? वो होता है मेल के लिए होता है टेस्टोस्टेरोन, और जो भी आ, फीमेल होता है, लेडीज़ होता है, उसके लिए जो बॉडी में जो चेंजेस आता है जब भी उम्र बढ़ते रहते हैं तो इसमें जो चेंजेस आते हैं तो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का वजह से होता है। Progesterone hormone is use for female और testosterone hormone is use for Male and female also. कभी कभी कुछ कुछ ऐसा औरत भी है जिसका मूछें भी निकल जाता है तो वो भी होता है उसका अंदर अगर ज़्यादा टेस्टोस्टेरोन होता है तो ये होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं सिक्स नंबर का, which of the following coolant is used in nuclear reactor. आप लोग जानते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर किसका, किसको बोलते हैं, जिस, जिस डिवाइस का अंदर हम लोग न्यूक्लियर फिजन करते हैं तो उसको बोलता है न्यूक्लियर रिएक्टर, ठीक है। तो न्यूक्लियर रिएक्टर के लिए कूलेंट के हिसाब से हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो option number A is the right answer हो जाएगा, सोडियम, लिक्विड सोडियम और हेवी वाटर डी टू ओ। तो आप लोग जानते हैं डी टू ओ का सप्लाई, अ, किसने देता है, जब भी न्यूक्लियर रिएक्टर में हम लोग कूलेंट का हिसाब से हेवी वाटर को यूज़ करते हैं जिसको डी टू ओ बोलते हैं, तो इसका सप्लाई देते हैं हेवी वाटर बोर्ड, ठीक है। तो आप लोग को जानना चाहिए जो भी स्टूडेंट हेवी वाटर बोर्ड में एग्जाम देने जा रहा है तो हेवी वाटर बोर्ड का यही काम होता है, हेवी वाटर डी टू ओ को सप्लाई देना, ड्यूटेरियम को सप्लाई देना, ठीक है। तो कभी-कभी क्वेश्चन आता है ग्राफाइट और हेवी वाटर का हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं, इसको हम लोग मॉडरेट के हिसाब से भी हम लोग यूज़ करते हैं। जो भी फास्ट न्यूट्रॉन होता है न्यूक्लियर फिजन के कारण, तो फास्ट न्यूट्रॉन को स्लो डाउन करने के लिए, उसका स्पीड को कम करने के लिए हम लोग ग्राफाइट का भी यूज़ करते हैं और हेवी वाटर का भी यूज़ करते हैं, ठीक है। Next question number seven, a blue colour object appear in red light. लाल प्रकाश में नील रंग की वस्तु को दिखाई देती है। कोई भी एक रेड कलर की आ, सोचो, सो, ब्लू कलर की सोचो कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, तो इसको अगर हम लोग रेड लाइट के अंदर देखेंगे तो कैसे दिखाएगा, तो उसको काला कलर दिखाएगा, मतलब ब्लैक कलर का उसको दिखाएगा। तो option number C is the right answer हो जाएगा, ठीक है। Next question, the filament of an electric bulb is made of. Electric bulb, वैद्युतिक बल्ब का जो फिलामेंट होता है तो ये किस मटेरियल से बनता है, option number D is the right answer हो जाएगा, टंगस्टन से बनता है, ठीक है। तो टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, आप लोग को जानना चाहिए कितना मेल्टिंग पॉइंट होता है, आप लोग आंसर दे दीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा थ्री थ्री एट जीरो, तीन हज़ार तीन सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड होता है टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, in a dry cell positive rod is made up of. एक ड्राई सेल में पॉजिटिव रॉड किस मटेरियल से बनता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ग्राफाइट। कोई भी एक शुष्क सेल में धनात्मक जड़ किससे बना होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्राफाइट से बनता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, a device that measures the intensity of electromagnetic radiation. Electromagnetic radiation को मेजर करने के लिए कौन सा डिवाइस का हम लोग यूज करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा actinometer is the right answer हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल जाएगा, फिफ्टी क्वेश्चन आप लोग देख लेना, आप लोग को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। Next question number eleven, if the length of a simple pendulum is halved then its period of oscillation. तो एक्चुअली इसका टाइम पीरियड निकालने के लिए बोला है, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं पेंडुलम का टाइम पीरियड का क्या फॉर्मूला होता है, टी इज इक्वल होता है टू पाई ब्रैकेट में होता है लेंथ बटा जी। तो जी is equal क्या होता है, एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है और ऊपर में होता है लेंथ, ठीक है। तो acceleration due to gravity constant होता है, सोचो इसको हम लोग मान लेते हैं कांस्टेंट, तो इसका एक्चुअली फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई ब्रैकेट में एल। तो जब भी एल हाफ हो जाएगा तो ब्रैकेट के अंदर जब एल हाफ हो जाएगा तब उसका टाइम पीरियड में कितना कम होगा, जब एल जब घटेगा मतलब टाइम पीरियड भी घटेगा, तो एक्चुअली तो डिक्रीज तो होगा ही, ठीक है। तो आप लोग तो जानते हैं डिक्रीज तो ऑप्शन होगा, तो डिक्रीज किसमें, ऑप्शन नंबर डी जो है decrease by factor root two, तो यही राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं ये जो प्रोपोर्शनल है ना, टी टाइम पीरियड प्रोपोर्शनल क्या है, टू पाई, आप देख सकते हैं रूट एल, ठीक है। मतलब लेंथ बढ़ेगा तो टाइम पीरियड बढ़ेगा, लेंथ घटेगा तो टाइम पीरियड भी घटेगा। वैसे लेंथ बोला है हाफ हो गया, ठीक है, तब क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड में कितना चेंजेस होगा, डिक्रीज बाय रूट टू हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया है। तो आप लोग तो जानते हैं डिक्रीज होगा, तो डिक्रीज कौन सा ऑप्शन में है, option number D is the right answer हो जाएगा। समझ में आ गया। तो ये फॉर्मूला आप लोग को याद रखना पड़ेगा, time period is equal to two pi root over L बटा जी, ठीक है। तो जी को कांस्टेंट अगर हम लोग मान लेंगे तो वो तो इजीली आप लोग का आ जाएगा, T is equal to two pi root over L आ जाएगा। समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछे जा रहा है, ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन आप देख सकते हैं, the speed of light in vacuum is about three into ten to the power eight. आप लोग जानते हैं लाइट का स्पीड कितना होता है, three into ten to the power eight metre per second होता है। बोला है कोई भी एक माध्यम में इन अदर मीडियम, अगर ये तो वैक्यूम में जाता है तो लाइट का सबसे ज़्यादा स्पीड होता है, ठीक है। अगर कोई भी मीडियम का अंदर जाएगा तो उसका स्पीड क्या होता है, उसका स्पीड ऑलवेज स्लोअर होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑलवेज स्लोअर होता है। जब ये वैक्यूम के अंदर जाएगा, निर्वात में जाएगा, तब क्या हो जाएगा, इसका स्पीड सबसे ज़्यादा हो जाएगा। जब लाइट का बात करेगा तब इसका स्पीड सबसे ज़्यादा हो जाएगा, और जब ये मीडियम के अंदर जाएगा स्पीड ऑलवेज घटेगा। लेकिन साउंड जो होता है, साउंड जब भी आ, कोई भी निर्वात में जाएगा या वैक्यूम में साउंड ट्रांसमिट या ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, स्पीड नहीं कर, उसका स्पीड नहीं होता क्योंकि चल नहीं सकता वैक्यूम में। लेकिन जब भी कोई माध्यम में का थ्रू जाएगा तो उसका स्पीड बढ़ जाता है। जैसे स्टील ऑब्जेक्ट में अगर, आम, साउंड जाएगा तो उसका स्पीड सबसे ज़्यादा होता है स्टील में, ठीक है। तो साउंड का ऑलवेज सॉलिड में स्पीड ज़्यादा होता है और जब भी वैक्यूम होता है उसका स्पीड जीरो होता है। समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं thirteen number, what is the frequency of a wave whose time period is zero point one zero second. तो आप देख सकते हैं एक क्वेश्चन पूछा गया है, फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड से क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें बोला है फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए बोला है जिसका टाइम पीरियड दे दिया है जीरो पॉइंट वन जीरो सेकेंड। तो एक्चुअली फॉर्मूला होता है फ्रीक्वेंसी is equal to one बटा टाइम पीरियड होता है। तो फ्रीक्वेंसी is equal to क्या हो जाएगा, वन बटा वन बटा क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन जीरो। तो आप लोग देख सकते हैं इसको हंड्रेड ऊपर जाएगा तो कटने के बाद क्या हो जाएगा, टेन आ जाएगा, तो टेन हर्ट्ज आ जाएगा। एक्चुअली फॉर्मूला होता है frequency is equal to one बटा टी, मतलब फ्रीक्वेंसी टाइम पीरियड का साथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। समझ में आ गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ज़्यादातर स्टूडेंट का प्रॉब्लम हुआ है, जो भी स्टूडेंट विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में एग्जाम दी है उस सभी स्टूडेंट का न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम हुआ है, इसलिए डेली डेली आप लोगों का न्यूमेरिकल भी मैं सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। Next question number fourteen, sound wave sir शब्द तरंग है, या आप बोल सकते हो ध्वनि तरंग क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉन्गिट्यूडनल वेव्स, ठीक है। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कौन सा वेव के अंदर आता है, मैकेनिकल वेव का अंदर आता है। एक्चुअली होता है मैकेनिकल वेव और एक होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। जिस वेव को फैलने के लिए, प्रोपागेट होने के लिए या कोई भी आवाज़ को फैलने के लिए कोई भी मीडियम का ज़रूरत होता है उसको बोलता है मैकेनिकल वेव, और जिसका कोई भी मीडियम का ज़रूरत नहीं होता उसको बोलता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो मैकेनिकल वेव में एक मीडियम का ज़रूरत होता है, कोई भी एक माध्यम का ज़रूरत होता है। तो मैकेनिकल वेव को दो भागों में हम लोग बांटते हैं, एक होता है लॉन्गिट्यूडनल और एक होता है ट्रांसवर्स। ट्रांसवर्स वेव का अंदर आता है लाइट रे, ठीक है, और लॉन्गिट्यूडनल वेव का अंदर आता है साउंड रे, ठीक है, या साउंड वेव। तो साउंड वेव समझ में आ गया है, लॉन्गिट्यूडनल वेव का अंदर आता है। तो साउंड वेव में क्या होता है एक्चुअली आप लोग को जानना चाहिए। ज-, सोचो जहाँ से साउंड ये प्रोड्यूस हो रहा है, इधर से सोचो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, तो पहले ऐसे ऐसे होता है, ठीक है, इसके बाद थोड़ा सा जाएगा, फिर छोटा छोटा हो जाएगा, फिर फॉर ऐसे बड़ा बड़ा होगा, फिर जाएगा, फिर छोटा छोटा होगा। तो ये जो, आ, बड़ा बड़ा होता है तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कंप्रेशन, और ये जो नीचे होता है इसको छोटा छोटा को बोलते हैं रेयरफैक्शन, ठीक है। ये जो बड़ा बड़ा होता है इसको कंप्रेशन बोलते हैं, नीचे जो होता है छोटा छोटा इसको बोलते हैं रेयरफैक्शन। समझ में आ गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे आप लोग को ड्राइंग में पूछे जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं क्या पूछे जा रहा है, फिफ्टीन नंबर का question, an echo is reflected sound. आप लोग जानते हैं इको कैसे होता है, सो, सोचो कोई भी एक आवाज़ इधर से आ, प्रोड्यूस हो रहा है, तो सोचो सामने जाके कोई भी हार्ड सरफेस है उधर से साउंड रिफ्लेक्ट होके जब भी लौट के जहाँ से, जहाँ से आवाज़ गया तो उधर अगर लौट के आ जाता है और एक ही आवाज़ बार बार सुनाई देते हैं तो उसको बोलता है इको, ठीक है। तो मिनिमम कितना डिस्टेंस हो, हो, होने का ज़रूरत है तब वो इको हो सकता है। मिनिमम ग्यारह मीटर का डिस्टेंस होना ही पड़ेगा, उससे कम डिस्टेंस होगा तो उसमें इको नहीं होगा। अगर ग्यारह मीटर डिस्टेंस या पंद्रह मीटर डिस्टेंस में कोई भी हार्ड सरफेस रहेगा तब वो इको हो सकता है, लेकिन ग्यारह मीटर से कम डिस्टेंस होगा तो उसमें इको नहीं होगा, ठीक है। समझ में आ गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका राइट आंसर होगा option number D. Next question number sixteen, the element of an electric heater is made of. कोई भी इलेक्ट्रिक हीटर का एलिमेंट किस मटेरियल से बनता है, इसको बोलता है नाइक्रोम, ठीक है। तो नाइक्रोम से बनता है इलेक्ट्रिक हीटर, ठीक है।
Next question number 17, which sound is below audible range. जो साउंड हम लोग को सुनाई देता है उसको साउंड वेव या ऑडिबल साउंड बोलते हैं। तो ऑडिबल साउंड का रेंज कितना होता है, जिसका फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज का अंदर आता है। जो साउंड 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज का अंदर आता है उसको बोलते हैं ऑडिबल साउंड। ठीक है, तो अगर कोई भी साउंड का फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम आ रहा है तो उसको हम लोग को सुनाई नहीं देता, तो उसको कौन सा वेव बोलते हैं, उसको बोलते हैं इंफ्रासोनिक वेव। ठीक है, क्वेश्चन में यही पूछा है, कोई भी एक साउंड है जो ऑडिबल जो रेंज होता है या ऑडिबल साउंड से भी बहुत कम होता है, तो ऑडिबल साउंड का मिनिमम कितना होना चाहिए, 20 हर्ट्ज होना चाहिए और मैक्सिमम 20,000 होना चाहिए था हर्ट्ज। तो 20 हर्ट्ज से कम होगा तो उस साउंड को क्या बोलते हैं, अगर फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम होता है उसको बोलते हैं इंफ्रासोनिक वेव्स। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इंफ्रासोनिक। अगर साउंड का फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज, मतलब जो ऑडिबल साउंड का जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी होता है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी 20,000 होता है, 20,000 से भी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी अगर कोई भी साउंड का होता है या कोई भी वेव का होता है उसको बोलते हैं अल्ट्रासोनिक वेव्स। समझ में आ गया है, इसका बारे में भी मैं बहुत बार डिस्कस कर दिया हूँ, जो भी स्टूडेंट रेगुलर क्लास करते हैं वो सभी स्टूडेंट जानते हैं। Next question number 18, the first metalloid of periodic table is. आप लोग जानते हैं पीरियोडिक टेबल में टोटल कितना रहता है, 91 रहता है, मेटल 20 रहता है नॉन मेटल, और 7 रहता है टोटल मेटलॉइड। ठीक है, तो ये 91 मेटल, 20 नॉन मेटल और 7 मेटलॉइड। तो मेटल और मेटल नॉन मेटल का बीच में क्या रहता है, मेटलॉइड रहता है, तो टोटल 7 होता है। तो फर्स्ट मेटलॉइड क्या होता है पीरियोडिक टेबल में, boron is the right answer हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया, most important question. Next question number 19, which of the following has the lowest resistivity. निम्नलिखित में से किसकी प्रतिरोधकता सबसे कम होता है? तो रेजिस्टिविटी मतलब क्या होता है, जिसका अंदर रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है उसको रेजिस्टिविटी बोलते हैं, मतलब उसमें करंट बहुत ही कम जा सकता है। तो इसमें सबसे कम रेजिस्टिविटी होता है, मतलब रेजिस्टिविटी कम मतलब कंडक्टिविटी ज़्यादा है, मतलब करंट उसका अंदर ज़्यादा जा सकता है। तो ऑप्शन में से जो चार ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा सिल्वर। सिल्वर होता है good conductor of heat and electricity. ठीक है, तो जब भी गुड कंडक्टर होगा मतलब इसमें क-, रेजिस्टेंस बहुत ही कम है, इलेक्ट्रॉन अच्छे से फ्लो हो सकता है, तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा silver. Next question number 20, the measure of inductance is. Inductance को हम लोग कैसे मेजर करते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा हेनरी, या इंडक्टेंस का यूनिट होता है हेनरी, ओहम होता है रेजिस्टेंस का यूनिट, चार्ज का यूनिट होता है कूलम्ब, एम्पेयर होता है करंट का यूनिट। नेक्स्ट जो 30 क्वेश्चन है, ये नोट्स मैं जब स्टूडेंट था, जब मैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रिपरेशन करता था, तब मैं ये नोट्स पढ़ता था, तो वो मैं वो नोट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्पेशल नोट्स हैं, आप लोग देख लेना, आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। Next question number 31, in which of the following industry mica is used as a raw material. निम्नलिखित में से किस में अभ्रक का प्रयोग कच्चे पदार्थ के रूप में होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में। इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में हम लोग माइका या अभ्रक को रॉ मटेरियल का हिसाब से हम लोग यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इसमें डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ ज़्यादा होता है, इसका डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ का कारण हम लोग लेते हैं। इसका जो लो पावर फैक्टर होता है इसके लिए हम लोग लेते हैं। इसका इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी होने के कारण इंसुलेटिंग का हिसाब से काम कर सकता है और resistance to high voltage, high voltage का रेजिस्टेंस कर सकता है, रेजिस्ट कर सकते हैं। इसलिए हम लोग इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में माइका का यूज़ करते हैं रॉ मटेरियल का हिसाब में। ठीक है, next question number 32, in which of the following mineral both calcium and magnesium are found. निम्नलिखित में से किस अयस्क में कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों पाए जाते हैं? तो कौन सा अयस्क या मिनरल से पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा डोलोमाइट। ठीक है, डोलोमाइट से हम लोगों को कैल्शियम भी मिलता है और मैग्नीशियम भी मिलता है। कभी-कभी डोलोमाइट का केमिकल फॉर्मूला पूछे जाते हैं, तो ये केमिकल फॉर्मूला होता है C A C O three dot M G C O three. समझ में आ गया? डोलोमाइट का केमिकल फॉर्मूला होता है C A C O three dot M G C O three. ठीक है, तो डोलोमाइट से हम लोगों को कैल्शियम भी मिलता है और मैग्नीशियम भी मिलता है। Next question, sulphur is used in. Sulphur का उपयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं? तो उससे पहले आप लोग को जानना चाहिए सल्फर का एटॉमिक नंबर कितना होता है, मास नंबर कितना होता है। आप लोग जब भी साइंस के लिए प्रिपरेशन करते हैं, आप लोग को पीरियोडिक टेबल में 1 से 30 तक जो भी एलिमेंट है वो आप लोग को याद करना चाहिए। ठीक है, अगर आप लोग याद करेंगे तो ये आप लोगों के लिए अच्छा है। कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 13 होता है। कभी-कभी फॉस्फोरस का पूछा जाता है 15 होता है। तो ऐसे आप लोग को पूछा जा सकता है। तो अभी कभी अगर एग्जाम में पूछा जाएगा सल्फर का कितना होता है तो 16 आप लोग को देना पड़ेगा। तो सल्फर का एटॉमिक नंबर होता है 16, इसका एटॉमिक मास होता है 32 और इसको, इसका जो सिंबल होता है एस होता है सिंबल। ठीक है, तो ये बोला है सल्फर का हम लोग कहाँ पे उपयोग करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A and option number B. Cream में भी हम लोग यूज़ करते हैं और ब्लैक गन पाउडर में भी हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, तो option number D is the right answer हो जाएगा। दोनों के लिए हम लोग सल्फर का इस्तेमाल करते हैं। कभी-कभी बोलता है रबर का वल्कनाइजेशन करने के लिए हम लोग को किसका जरूरत होता है, तो हम लोग सल्फर का इस्तेमाल करते हैं। रबर का वल्कनाइजेशन मतलब क्या होता है, कोई भी एक रबर को हार्डनिंग करना पड़ता, कोई भी सोचो रबर है उसको हार्डनिंग करने के लिए जो प्रोसेस हम लोग करते हैं उसको वल्कनाइजेशन ऑफ रबर बोलते हैं। तो उसके लिए सल्फर का इस्तेमाल करते हैं हम लोग। Next question, which alloy is used in making coin. किस मिश्र धातु का प्रयोग सिक्के को बनाने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मांच मेटल। मांच मेटल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं कॉइन को बनाने के लिए। मांच मेटल में क्या क्या रहता है? सिक्सटी परसेंटेज कॉपर रहता है, जिंक रहता है फोर्टी परसेंटेज। आप लोग को ईच एंड एवरी जो प्रोपोर्शन या कॉम्पोजिशन है आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर का, atomic number of an element is twenty eight and its atomic mass is fifty nine, find the number of neutron in the element. सबसे पहले आप लोग को जानना है ये एलिमेंट कौन सा है जिसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी एट है। इसका राइट आंसर हो जाएगा निकेल। तो ऐसे अगर रहेगा सोचो twenty eight N I fifty nine, तो आप लोग जानते हैं इसको क्या बोलते हैं, फिफ्टी नाइन होता है mass number. Mass number is equal क्या होता है, प्रोटॉन संख्या प्लस न्यूट्रॉन संख्या होता है, और नीचे क्या रहता है number of new number of proton. तो नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होता है, ट्वेंटी एट हो जाएगा। तो मास नंबर निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्रोटॉन संख्या जो दिया है तो इधर से माइनस कर देना पड़ेगा। तो टोटल फिफ्टी नाइन दिया था और इधर से ट्वेंटी एट माइनस करेंगे तब क्या आ जाएगा, थर्टी वन आ जाएगा। तो न्यूट्रॉन संख्या थर्टी वन आ जाएगा। समझ में आ गया, इस टाइप का क्वेश्चन भी आप लोग को पूछा जाएगा। Next question number six, which halogen exist in liquid form. कौन सा हैलोजन तरल के रूप में आ, उसको आ, पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा हैलोजन को मिलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ब्रोमीन को। तो ब्रोमीन, ब्रोमीन एक हैलोजन ग्रुप में आता है जो ऑलवेज तरल अवस्था में रहता है, ठीक है। तो हैलोजन ग्रुप पीरियोडिक टेबल में कौन सा ग्रुप होता है, सेवनटीन्थ जो ग्रुप होता है उसको हैलोजन ग्रुप बोलते हैं, ओके। और इसका अंदर क्या क्या आता है, आ, ये जो ग्रुप है इसके अंदर आता है फ्लू, फ्लोरीन आता है, क्लोरीन आता है, ब्रोमीन आता है, ठीक है। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछे जाता है जो हैलोजन ग्रुप होता है, हैलोजन ग्रुप में वैलेंसी कितना होता है, वैलेंसी सेवन होता है। समझ में आ गया, वैलेंसी इसका सेवन होता है क्योंकि क्लोरीन का आप लोग जानते हैं सेवनटीन इसका एटॉमिक नंबर होता है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, टू एट सेवन हो जाएगा, मतलब लास्ट सेल में सेवन हो गया। और इसका अगर आप लोग जानते हैं फ्लोरीन का कितना होता है, फ्लोरीन का नाइन होता है, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, टू एंड सेवन, तो लास्ट में तो लास्ट सेल में सेवन इलेक्ट्रॉन रहेगा तो उसको तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसका सेवन होता है, वैलेंस वैलेंसी भी इसका सेवन हम लोग बोलते हैं। और अगर हम लोग बात करते हैं ब्रोमीन का, तो ब्रोमीन का कितना होता है, थर्टी फाइव एटॉमिक नंबर होता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे हो जाएगा, टू एट एटीन और लास्ट में सेवन रहेगा, तो इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन या वैलेंसी सेवन होता है हैलोजन ग्रुप का। समझ में आ गया। Next question is the most important question, आप देख सकते हैं, what is the flower of zinc, जस्ते की फूल को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जिंक का जो फ्लावर होता है उसको बोलते हैं zinc oxide. Option number B is the right answer हो जाएगा, जिसको जेड एन ओ कहते हैं। समझ में आ गया। तो व्हाइट पाउडर का जैसा ये देखने में होता है और इनसॉल्यूबल इन वाटर, मतलब वाटर में सोल्यूबल नहीं होता है, ठीक है। Next question number eight, iodine can be separated from a mixture of iodine and potassium chloride by. Iodine और पोटेशियम क्लोराइड का एक मिक्सचर है, तो इस मिक्सचर से आयोडीन को अलग करने के लिए हम लोग को कौन सा प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आयोडीन क्या रहता है? सॉलिड अवस्था में रहता है और पोटेशियम क्लोराइड अगर सोचो एक मिक्सर है, तो इन दोनों मिक्सर से आयोडीन का हम लोग कैसे अलग कर सकते हैं? तो अगर हम लोग इसको हीट करते हैं तो आयोडीन जो सॉलिड था तो हीट करने के बाद क्या हो जाएगा, डायरेक्टली गैस में बन जाता है। एक्चुअली तीन स्टेट ऑफ मैटर होता है, पांच स्टेट ऑफ मैटर होता है, लेकिन तीन स्टेट ऑफ मैटर जनरली हम लोग यूज़ होता है। पहले सॉलिड रहेगा तो उसको लिक्विड होना पड़ता है, उसका बाद वो गैस में बदलता है। लेकिन सब्लिमेशन प्रोसेस में क्या होता है, अगर हम लोग इसको हीट कर देते, डायरेक्टली हीट करने से क्या होता है, ये जो सॉलिड चीज़ था ये सॉलिड डायरेक्टली गैस में बन जाता है। वो बीच में जो एक और एक अवस्था होता है पदार्थ का, वो लिक्विड में बनता नहीं, डायरेक्ट सॉलिड से जिस प्रोसेस में गैस में बन जाता है उसको स-, उसको बोलता है सब्लिमेशन प्रोसेस। ठीक है, तो option number B is the right answer हो जाएगा। तो आप लोग ज-, समझ गए होंगे आयोडीन और जो पोटेशियम क्लोराइड का मिक्सचर है, तो इनमें से आयोडीन को सेपरेट करने के लिए हम लोग को सब्लिमेशन प्रोसेस करना पड़ेगा। सेडिमेंटेशन प्रोसेस क्या होता है, सोचो कोई भी एक, आ, जार में या कंटेनर में वाटर और सॉलिड कोई भी पार्टिकल का एक मिक्सचर है। सोचो वाटर और जो सैंड होता है, बालू का मिक्सचर है, तो उसको घुलने के बाद क्या होता है, वो वाटर और सैंड मिक्स होकर रहता है। तो लेकिन कुछ टाइम उसको अगर ऐसे ही स्थिर अवस्था में रख देंगे, रेस्ट अवस्था में रखेंगे, तो क्या होता है, ग्रेविटी के कारण जो सॉलिड पार्टिकल होता है, जो बालू होता है, वो धीरे-धीरे कंटेनर के नीचे जम जाता है और ऊपर में क्या होता है, वाटर ऊपर में रहता है। तो इसको हम लोग इजीली अलग कर सकते हैं, सॉलिड पार्टिकल जो है बालू और वाटर को अलग कर सकते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं सेडिमेंटेशन प्रोसेस। ग्रेविटी के वजह से जो सॉलिड पार्टिकल होता है नीचे वो बैठ जाता है। ठीक है, डिस्टिलेशन प्रोसेस में क्या होता है, कोई भी सोचो लिक्विड लिक्विड है, तो लिक्विड लिक्विड को अलग हम लोग कैसे करते हैं, बॉइलिंग पॉइंट का हिसाब से हम लोग करते हैं और वेपर प्रेशर के हिसाब से हम लोग कोई भी अगर दोनों लिक्विड को अलग करते हैं वो प्रोसेस को बोलते हैं डिस्टिलेशन प्रोसेस। और फिल्टरेशन मतलब सोचो कोई भी, आ, फिल्टर पेपर का मदद से या फिल्टर कोई भी एक माध्यम का मदद से अगर हम लोग, आ, सॉलिड पार्टिकल को फिल्टर कर देते हैं, अलग से उसको मतलब निकाल देते हैं, तो उसको बोलते हैं फिल्टरेशन प्रोसेस। समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ड्राई सेल कंटेंट्स कैथोड, शुष्क सेल में कैथोड होता है। तो आप लोगों को मैं अभी डिस्कस करके आया हूं, तो आप देख सकते हैं जो भी क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूं, each and every question important है, हर पेपर में देखने को आप लोग को मिलेगा। पहले जो क्वेश्चन मैंने सिलेक्ट किया था उसमें भी वो क्वेश्चन था और इसमें भी आप देख सकते हैं जो इंपॉर्टेंट सीरीज जो मैं पढ़ के, आ, एग्जाम क्रैक किया हूँ, तो इसमें भी एक क्वेश्चन मौजूद है। ठीक है, तो शुष्क सेल में, आ, कैथोड का हिसाब से क्या यूज़ करते हैं, ग्राफाइट का हम लोग यूज़ करते हैं। Option number C is the right answer हो जाएगा। Next question, a type of glass is used for fire exit, आग से बाहर निकालने के लिए किस प्रकार की कांच का प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, wired glass. ठीक है, तो वायर्ड ग्लास का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन है जो आप लोग को नया नया क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, जो डिस्कशन करना होगा, जिसमें डिस्कशन का जरूरत है वो हम डिस्कस कर देंगे। ठीक है, next question, which is the closest to the purest form of the iron. तो आयरन का सबसे शुद्ध रूप क्या होता है? आप लोग जानते हैं रॉट आयरन होता है। और सबसे इम्प्योरेस्ट फॉर्म होता है पिग आयरन, उससे अच्छा होता है कास्ट आयरन जिसमें two to four percentage carbon रहता है। और आप लोग को जानना चाहिए रॉट आयरन में कितना परसेंटेज आयरन रहता है, ninety nine point nine percentage iron रहता है। ठीक है, रॉट आयरन हम लोग कौन सा प्रोसेस से करते हैं? एस्टोन और बीआर प्रोसेस से करते हैं। पाडलिंग फर्नेस से हम लोग उसको निष्कासित करते हैं या बनाते हैं। कास्ट आयरन को हम लोग क्यूपोला फर्नेस से बनाते हैं और पिग आयरन को हम लोग ब्लास्ट फर्नेस से बनाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है galena is an ore of which of the following metal. Galena इनमें से कौन सा एक मेटल का ओर होता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गैलेना जो अयस्क होता है उनमें से हम लोग को लीड को मिलता है, जिसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है 327 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ठीक है, तो ये समझ में आ गया। और भी आप लोग को जानना चाहिए आयरन आपका अयस्क का नाम क्या होता है? आयरन का अलग-अलग बहुत सारा होता है, hematite, magnetite, limonite, siderite, iron pyrite होता है। तो कभी-कभी हेमाटाइट का केमिकल फॉर्मूला पूछा जाता है। हेमाटाइट का केमिकल फॉर्मूला होता है F E two O three. ठीक है, कभी-कभी पूछा जाता है मैग्नेटाइट का फॉर्मूला क्या होता है, F E three O four. इन दोनों फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, पहले था हेमाटाइट और दूसरा है मैग्नेटाइट। समझ में आ गया। नेक्स्ट आप देख सकते हैं मरकरी का अयस्क क्या होता है, वो होता है सिनेबर। मरकरी को एच जी से हम लोग लिखते हैं, इसका केमिकल सिंबल होता है। और सिनेबार जो होता है, सिनेबार इसका अयस्क होता है जिसको हम लोग एच जी एस से लिखते हैं। ठीक है, टीन को हम लोग कहाँ से निष्कासित करते हैं? टीन होता है कैसेटेराइट या टीन स्टोन आप लोग बोल सकते हैं, टीन स्टोन या cassiterite is the right answer हो जाएगा। Next question, which non metal which is essential for maintaining life. किस अधातु का प्रयोग जीवन को बनाने रखने के लिए या जीवन को हम लोग बचाने के लिए एक महत्वपूर्ण होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन। ऑक्सीजन होता है नॉन मेटल, जिसमें नॉन मेटल आता है ट्वेंटी, मेटल आता है नाइन्टी वन और सेवन आता है मेटलॉइड। समझ में आ गया। टोटल एक सौ अठारह एलिमेंट आप लोग को मैं पहले ही क्लियर कर दिया था मॉडर्न पीरियोडिक टेबल का हिसाब से। Next question, solar cells works on the principle of. Solar cell किसका सिद्धांत पर काम करता है? इसका राइट आंसर होगा फोटोवोल्टिक इफेक्ट। फोटोवोल्टिक इफेक्ट का सिद्धांत पर काम करता है। समझ में आ गया। इस टाइप का क्वेश्चन आप लोगों को पूछे गए थे एनएफसी में एग्जाम में, जो बोला था हाइड्रोमीटर किसका प्रिंसिपल में काम करता है, तो वो तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल में काम करता है। कौन सा फोर्स लगता है? बुयंस फोर्स लगता है, ये भी आप लोग को जानना चाहिए। Next question number fifteen, which of the following is the second lightest element. निम्नलिखित में से कौन सा दूसरा सबसे हल्का तत्व है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हीलियम। ठीक है, तो हीलियम सेकेंड पोजीशन में था, जिसका जो एटॉमिक नंबर तो वो भी टू होता है। और फर्स्ट जो लाइटेस्ट एलिमेंट होता है वो होता है हाई हाइड्रोजन। ठीक है, समझ में आ गया। अगर कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है फास्ट सब या फास्ट जो होता है सबसे फास्ट मेटल कौन सा होता है, वो होता है लिथियम, आप लोग को जानना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं number sixteen, which is not true about temperature.
निम्नलिखित में से तापमान के बारे में कौन सा कथन सच नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ये आप देख सकते हैं, it is one of the seven S I base unit. Seven जो एस आई बेस यूनिट होता है उसके अंदर आता है टेम्परेचर आता है, मास आता है, और इसका बाद आप लोग का अमाउंट ऑफ सब्सटेंस आता है, तो ये सब आता है, ठीक है। इसका बाद बोला it is measured in degree Celsius in SI unit. तो एसआई यूनिट इसका होता है केल्विन और इसका सीजीएस यूनिट होता है सेल्सियस, ठीक है, समझ में आना चाहिए। तो ये जो कथन है ये कथन इनकरेक्ट है, मतलब ये सच नहीं है। तो option number B is the right answer हो जाएगा। इसका बाद आप लोगों को जानना चाहिए जो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है उसका वैल्यू केल्विन में क्या होता है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव के होता है। ओके, समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीयर गैस, आंसू गैस किसको बोलते हैं या इसका केमिकल नेम क्या होता है, chloro acetophenone is the right answer हो जाएगा। Option number A is the right answer हो जाएगा, क्लोरो एसिटोफेनॉन, ठीक है। Next question number 18, which of the following या which fuel has highest calorific value. निम्नलिखित में से किस ईंधन का उच्च ऊष्माजनक मान है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number D is the right answer हो जाएगा, ठीक है। तो हाइड्रोजन का हम लोग यूज़ करते हैं हाई कैलोरीफिक वैल्यू का हिसाब से, या इसका सबसे हाई कैलोरीफिक वैल्यू होता है। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, हु डिस्कवर्ड न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन किसमें आविष्कार किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जेम्स चैडविक ने। Option number D is the right answer हो जाएगा। Next question number twenty, the maximum number of electrons in an orbit. Orbit आप लोग जानते हैं के, उसके बाद एल, उसके बाद एम। तो जब भी नंबर ऑफ जो ऑर्बिट होता है तो वो होता है एन, ठीक है। तो टू एन स्क्वायर होता है। नंबर ऑफ ऑर्बिट मतलब होता है एन, तो टू एन स्क्वायर। पहला ऑर्बिट होगा तो वन स्क्वायर हो जाएगा, सेकंड ऑर्बिट होगा तो टू इंटू टू स्क्वायर हो जाएगा, थर्ड ऑर्बिट होगा तो थ्री स्क्वायर हो जाएगा। तो ऐसे ऑर्बिट संख्या जितना होगा, अगर फोर्थ नंबर का ऑर्बिट होगा तो फोर हो जाएगा, फोर स्क्वायर हो जाएगा, two into four square. Okay, तो एक्चुअली इसका फॉर्मूला था two N square. Next question twenty one number, atom is. Atom क्या होता है? एटम टोटली न्यूट्रल होता है, क्योंकि आप लोग जानते हैं जो एटम होता है उसका जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में क्या रहता है, प्रोटॉन रहता है और हो, न्यूट्रॉन रहता है, ठीक है। तो न्यूट्रॉन का जो चार्ज होता है वो तो न्यूट्रल होता है, उसका तो कुछ वैल्यू नहीं है, तो वो तो न्यूट्रल रहता है। और पॉजिटिव क्या होता है, ये जो न्यूक्लियस है इसमें तो प्रोटॉन रहता है, मतलब पॉजिटिव चार्ज होता है, लेकिन इसका चारपास में क्या रहता है, इलेक्ट्रॉन रहता है। तो आप लोग जानते हैं कोई भी एलिमेंट में जो प्रोटॉन संख्या जितना होता है उसका इलेक्ट्रॉन संख्या भी सेम होता है। तो सोचिए इसमें अगर टोटल दस पॉजिटिव चार्ज है और इसमें जो सेल रहेगा, सेल में तो इलेक्ट्रॉन रहता है, सेल में भी सोचो दस इलेक्ट्रॉन है, तो ये अगर दस पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस में है और सेल में अगर माइनस दस चार्ज है तो टोटल प्लस दस माइनस दस क्या होता है, जीरो होता है। मतलब जो एटम एक्चुअली होता है, एटम एक्चुअली न्यूट्रल ही होता है। ठीक है, समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, which of the following is incorrect. इनमें से कौन सा आ, जो मेटल नॉन मेटल दिया है एटॉमिक नंबर इसका मैच नहीं करता है। सल्फर का सोलह होता है, कार्बन का सिक्स होता है, ऑक्सीजन का एट होता है, फॉस्फोरस का पंद्रह होता है, चौदह नहीं होता है। तो option number D is the right answer हो जाएगा, ये इनकरेक्ट दिया, फॉस्फोरस का पंद्रह होता है। तो आप लोगों को टोटल वन से थर्टी तक एलिमेंट को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन एनएफसी का एग्जाम में पूछे गया है और एक क्वेश्चन मेरा सजेशन का अंदर भी था। लाफिंग गैस इज, जो लाफिंग गैस हंसने वाला जो गैस होता है वो किसको बोलता है? नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ को बोलता है। समझ में आ गया है, option number B is the right answer हो जाएगा। Next question number twenty four, which non metal remains liquid at room temperature. Room temperature में कौन सा नॉन मेटल तरल अवस्था में रहता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रोमीन। मैं आप लोग को पहले ही क्लियर कर दिया हूँ। तो ये नॉन मेटल का अंदर आता है और ये तरल अवस्था में रहता है। कभी कभी क्वेश्चन आता है कौन सा एक मेटल जो तरल अवस्था में रहता है, कौन सा मेटल? मरकरी, एच जी जिसको हम लोग बोलते हैं, ये तरल अवस्था में रहता है। Next question number twenty five, Dutch metal is composed of. Dutch metal किसका कंपोजिशन में बनता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉपर एंड जिंक। कॉपर कितना परसेंटेज रहता है? एट्टी परसेंट और जिंक रहता है ट्वेंटी परसेंटेज। समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं गैसोहोल। तो गैसोहोल क्या हो, होता है ये जानने से पहले आप लोग को जानना चाहिए, दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Water gas is equal to क्या होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस मिला के वाटर गैस बनता है। C O plus H two, C O carbon monoxide का केमिकल सिंबल होता है और हाइड्रोजन का होता है एच टू। तो कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन मिला के वाटर गैस बनता है। और प्रोड्यूसर गैस किसमें बनता है? Carbon monoxide, nitrogen plus hydrogen. ठीक है, तो कभी कभी ऑप्शन में का कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन दिया रहता है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन दिया रहेगा वो भी प्रोड्यूसर गैस ही होता है। वो अगर तीन दिया रहेगा तो तीनों राइट आंसर हो जाएगा। तो एक्चुअली जो बनता है carbon monoxide plus nitrogen plus hydrogen. ठीक है, तो गैसोहोल क्या होता है ये आप लोग को जानना चाहिए। Option number B petrol plus ethanol का जो मिक्सर होता है उसको बोलता है गैसोनॉल या गैसोहोल बोलता है। ठीक है, next question number twenty seven, German silver does not contain the metal. तो जर्मन सिल्वर के अंदर कौन सा मेटल नहीं रहता है? Option number C is the right answer हो जाएगा। इसका नाम सिल्वर हो सकता है लेकिन इसमें सिल्वर नहीं रहता है। इसमें क्या क्या रहता है, इसका कॉम्पोजिशन आप देख सकते हो। कॉपर रहता है सिक्सटी एट परसेंटेज, जिंक रहता है ट्वेंटी परसेंटेज और निकेल रहता है ट्वेल्व परसेंटेज। समझ में आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले और दो तीन मेटल आप लोगों को बचा बताना चाहूँगा। जो डेल्टा मेटल होता है, डेल्टा मेटल किसका कॉम्पोजिशन बनता है? डेल्टा मेटल बनता है कॉपर जो रहता है सिक्सटी परसेंटेज, प्लस क्या रहता है, जिंक रहता है थर्टी एट परसेंटेज और टीन रहता है टू परसेंटेज, ठीक है। तो कॉपर, जिंक और टीन से बनता है डेल्टा मेटल। कभी कभी पूछे जा सकता है बेल मेटल किससे बनता है, इसका कॉम्पोजिशन क्या है, कॉपर रहता है एट्टी परसेंटेज और टीन रहता है ट्वेंटी परसेंटेज। कॉपर और टीन से बनता है बेल मेटल। समझ में आ गया है। Next question number twenty eight, which of the following is not correctly match. निम्नलिखित में से कौन सा सुमिलित नहीं है। तो ये जो एलिमेंट दिया है इसका कारण कौन सा सिंड्रोम या कौन सा डिजीज होता है ये आपको देखना पड़ेगा। जो सही है ठीक है, अगर गलत है तो वही निकालना पड़ेगा। इधर मीनामाटा का डिजीज जो होता है तो ये होता है मरकरी का कारण, पारा का कारण होता है। नाइट्रेट का कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, नाइट्रेट का कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। कैडमियम का कारण इटाई इटाई डिजीज होता है। लेकिन ये जो एस्पिरिन दिया है, एस्पिरिन का कारण इंसेक्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड के हिसाब से वो काम नहीं करता, ठीक है। तो एस्पिरिन क्या करता है, इसका एक्चुअली जो नाम होता है, केमिकल नेम होता है एसिटाइल सैलिसाइलिक एसिड, जिसको ए ए से बोलते हैं। एस्पिरिन का केमिकल नेम होता है एसिटाइल सैलिसाइलिक एसिड, ठीक है। जो मेडिकिस मेडिसिन हिसाब से यूज़ होता है, जो पेन या फीवर होता है तो उसका मेडिसिन के हिसाब से एस्पिरिन हम लोग यूज़ करते हैं। समझ में आ गया, लेकिन इंसेक्टिसाइड के हिसाब से यूज़ नहीं होता, इसलिए option number D is the right answer हो जाएगा। Next question number twenty nine, which of the following is tetravalent element. निम्नलिखित में से कौन सा चतुर्संयोजक तत्व है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आप लोग जानते हैं क्योंकि इसका जो इलेक्ट्रॉन रहता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन या आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन रहता है, चार इलेक्ट्रॉन रहता है, चार इलेक्ट्रॉन का कारण इसका प्रीफिक्स में क्या होता है, टेट्रा बैठता है। तो इसमें जो बॉन्ड होता है टेट्रावेलेंट बॉन्ड होता है या टेट्रावेलेंट इसको एलिमेंट आप लोग बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं थर्टी नंबर का, which one of the following is the most electronegative atom. तो आप लोग जानते हैं सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसका होता है, फ्लोरीन का होता है। तो इन जो एटम है इनमें से फ्लोरीन का सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है। ओके, तो ये था टोटल 50 क्वेश्चन। वीडियो पसंद आया, वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तभी मैं क्लास ले पाऊंगा, मेरा जो इंटरेस्ट और भी बढ़ेगा और भी हमको लगेगा नहीं अब बहुत सपोर्ट मिल रहा है, हमको भी और भी क्लास बनाना चाहिए, आप लोग पसंद कर रहे हैं तभी तो हम, अगर आप लोग रिस्पॉन्स देंगे तभी तो मेरे को अच्छा लगेगा ना। तो आप लोग अगर रिस्पॉन्स देंगे तो और भी क्लास जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है मैं आप लोग के लिए प्रोवाइड करूँगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.